तो तुम दाड़ी बढ़ाना चाते हो Weirdo के Weird Oils है इस Oils की पूरी सच्छा है इस वीडियो में आपको बताऊंगा क्या इससे दाड़ी उगेगी नहीं उगेगी प्राइस क्या है केसे उसकरना है सारी बाते इस वीडियो में आपको बताऊंगा तो देखो इसकी बोटल कुछ इस पिरिकार से देखने को मिल जाती है ठीक है इस पिरिकार से इसकी बोटल देखने को मिलती है ये इसका बॉक्स है जो कि हमने ओनलाइन मंगबाया था अगर मैं इसके प्राइस की बात करूं दोस्तों तो इसका जो price है दोस्तो 750 रुपए है लेकिन description में जो link डालूँगा हो सकता है उससे आपको कम्मे में मिल जाए ठीक है तो आप एक बार check out कर लेना अब हम बात कर लेते हैं कि इसमें ingredients कौन कौन से मिला है तो देखो इसमें sesame oil देखने को मिल जाता है इसके साथ साथ इसमें vitamin E मिल जाता है आपको और भी कुछ ingredients बगेरा मिलाए है जिसे की zinc, coconut, oil बगेरा मिलाए गए है मतलब ingredients काफी अच्छे हैं ऐसा नहीं कि ingredients बेकार है लेकिन price जो है उसके according ये थोड़ा सा महंगा है मैं ये भी कहना चाहूंगा अब बात कर लेते हैं इससे फायदा क्या हो सकता है क्या इससे सचमेदाड़ी उखती है नहीं उखती है तो देखो सबसे पहले box को side में रखते हैं अब बात करते हैं इस oil की तो ध्यान से आप देख लो कुछ weird हो का एकदम orange जाल ये oil है ठीक है और इसमें oil अभी बहुत सारा है ठीक है अब बात करते हैं क्या इससे weird होगेगी या नहीं देखी यहाँ पर अगर आप मेरी weird देखोगे तो काफी जादा है यहाँ पर थोड़ा सा मूच बगेरा में थोड़ा सा gap है और यहाँ पर जो weird है अभी आ रही है धीरे धीरे ठीक है मैंने अभी तक मतलब एक मुच्टा का weird oil यूज़ करा था लेकिन मेरी weird पहले से आ रही थी तो उस oil से उतना जादा फरक नहीं पड़ा मतलब फरक यह पड़ता है कि आपकी जो weird रहती है वो थोड़ी sign करती है वो smooth रहती है उसमें dender बगेर नहीं होता है और उसकी जो growth है वो धीरे धीरे बड़ा देता है अगर आप इसको भी use करोगे तो इससे आपकी एगर weird पहले से आ रही है तो वो जो weird है उसकी growth थोड़ी improve हो जाईगी बाकी के इससे पेची weird जिनकी है वो सोच रहे है कि हमारी पूरी weird आ जाईगी तो ऐसा नहीं है अगर आपकी weird की हो चुकी है तो ये उसमें थोड़ी बहुत help कर देगा बाकी कि आपकी जो weird है उसको sign ही रखेगा smooth रखेगा dend up नहीं होने देगा ये काम ये करेगा यूज केसे करना है तो रात में सोने से एक घंटे पहले आप इसके चार से पाच बून लीजिए और उसको सर्कुलरन मौसन में घुमाईए अपनी मूच पे भी घुमाई लीजिए और यहां जहां जहां beard आ रही है आपको इसको गुमाना है और लगाना है और सुबह नורबल वटर यहां फिर या फिर फैस वोस से फैस को wash कर लेना है इस परकार से इसको यूज करना है अगर आपको वीडियो पसंद आ गए तो वीडियो को